Hello everyone, welcome back to Himachal success book. इस सेशन में हम 18 से 22 अक्टूबर 2021 के Himachal Pradesh के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, which bank of Himachal Pradesh has started a QR code facility for its customers? Himachal Pradesh के किस बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए क्यूआर कोड सुविधा शुरू की है? तो कौन सा बैंक है ये? इसका करेक्ट आंसर है option D, Kangra central cooperative bank. देखिए, हाल ही में कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक ने क्यूआर कोड फैसिलिटी शुरू की है अपने कस्टमर्स के लिए। सबसे पहले समझते हैं क्यूआर कोड फैसिलिटी को। देखिए, जब भी हम ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र करते हैं या कि फिर यूपीआई के माध्यम से मनी ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पर एक क्यूआर कोड का ऑप्शन भी आता है। इस तरह से ऑप्शन ऑप्शन देखा होगा, इसे बोलते हैं क्यूआर कोड की फैसिलिटी। तो ये शुरू की है कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक ने और इसे जो है दो प्लेटफॉर्म पर दिया जाएगा, एक तो एयरटेल पेमेंट बैंक पर और दूसरा फ़ोनपे पर। याद रखिएगा, एयरटेल पेमेंट बैंक और फ़ोनपे पर ही आप इस सुविधा को उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की, 17 मार्च 1920 को इसकी स्थापना की गई थी। तो 100 वर्ष पूरे हो चुके हैं कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की स्थापना किए हुए। एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से आ सकता है कि हाल ही में यानी कि पिछले वर्ष किस बैंक को स्थापित हुए हुए पूरे 100 वर्ष हो चुके हैं, तो वो है कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक और इसके चेयरमैन हैं doctor Rajiv Bhardwaj. Kushtu Kahika an expiation ceremony is related to which fair festival of Himachal Pradesh? Kushtu Kahika एक प्रायश्चित समारोह Himachal Pradesh के किस मेले से संबंधित है? करेक्ट आंसर है option D, Kullu Dussehra festival. देखिए, हाल ही में कुल्लू दशहरा फेस्टिवल इसका ऑर्गेनाइज किया गया और आपको पता ही है कुल्लू के ढालपुर मैदान में इसका आयोजन किया जाता है। तो कुछ सेरेमनी है, कुछ समारोह हैं, वो आयोजित किए जाते हैं। इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि एचएस के एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसमें एक है कुश्तु कहिका, इसे बोलते हैं एक्सपाइशन सेरेमनी यानी कि प्रायश्चित समारोह। प्रायश्चित किया जाता है, प्रेयर्स की जाती है ताकि जो देवी देवता हैं वो खुश हो जाएं। और प्रेयर करने के बाद अगर बारिश हो जाए तो इसका मतलब होता है कि जो देवी देवता हैं वो खुश हो चुके हैं और उन्होंने प्रेयर्स को एक्सेप्ट कर लिया है। इसके अलावा एक और सेरेमनी की जाती है, उसको बोलते हैं छिद्रा। छिद्रा एक प्रकार का यजना होता है, यज्ञ होता है। इसमें जो भी कुल्लू का ढालपुर ग्राउंड है उसमें जो भी नेगेटिव पावर्स हैं, सुपर नेचुरल पावर्स हैं, उन सभी को क्लीन किया जाता है, उन सभी को रिमूव किया जाता है। इसे कहते हैं छिद्रा। तो इन दोनों का नाम याद रखिएगा, एक है कुश्तु कहिका, एक है छिद्रा। इस तरह के क्वेश्चन एचएस के एग्जाम में आ सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए कुल्लू दशहरा की, तो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के ढालपुर मैदान में इसका आयोजन किया जाता है और राइजिंग मून के टेंथ डे पर इसका आयोजन किया जाता है। और राइजिंग मून का जो टेंथ डे है उसे बोलते हैं विजयदशमी। उस समय ये शुरू होता है और 7 दिनों तक ये चलता है। तो याद रखिएगा, ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो राइजिंग मून है उसका जो टेंथ डे है उस दिन शुरू होता है कुल्लू का दशहरा। और इसमें जो जलेब है, जो रथ यात्रा है, वो निकाली जाती है लॉर्ड रघुनाथ की, भगवान रघुनाथ की। इसके अलावा बात करें कि कब ये शुरू हुआ था, तो कुल्लू के एक राजा थे राजा जगत सिंह। वर्ष 1637 से लेकर 1672 तक इन्होंने शासन किया और उनके शासनकाल में इसे शुरू किया गया था।
How many deities have come to participate in the seven day Kullu Dussehra festival, which is the highest number in the last fifteen years? सात दिवसीय कुल्लू दशहरा उत्सव में भाग लेने के लिए कितने देवता आए हैं जो पिछले पंद्रह वर्षों में सबसे अधिक संख्या है? तो कितने आए हैं? 281। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। देखिए पिछले पंद्रह वर्षों में सबसे ज़्यादा संख्या में इस बार देवी देवता आए कुल्लू दशहरा में पार्टिसिपेट करने के लिए। याद रखिएगा सात दिवसीय ये कुल्लू दशहरा होता है और इस बार जो आए वो पिछले पंद्रह वर्षों में सबसे अधिक है। आप देख सकते हैं वर्ष 2010 में 210 आए थे और वर्ष 2020 में कोविड नाइन्टीन की रिस्ट्रिक्शन थी, इसकी वजह से तेरह ही आ सके और इस बार दो सौ इक्यासी आए हैं। इसके अलावा ये भी याद रखिएगा जो कुल्लू दशहरा फेस्टिवल है इसकी जो कमेटी है उसके जो वाइस चेयरमैन होते हैं वो वहाँ के कुल्लू के डेप्यूटी कमिश्नर होते हैं। और अभी कुल्लू के डेप्यूटी कमिश्नर कौन है? वो हैं Ashutosh Garg. Which university is setting up a commercial food testing lab with financial support from the Union Ministry of Food Processing? केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय की वित्तीय सहायता से कौन सा विश्वविद्यालय एक वाणिज्यिक खाद्य प्रशिक्षण प्रयोगशाला स्थापित कर रहा है? तो कौन कर रहा है? ये कर रहा है शूलिनी यूनिवर्सिटी सोलन। देखिए जो हमारी शूलिनी यूनिवर्सिटी सोलन है वहाँ पर एक कमर्शियल फूड टेस्टिंग लैब शुरू की जा रही है और ये शुरू की जा रही है, फाइनेंशियल सपोर्ट दी जा रही है Union Ministry of Food Processing के द्वारा। देखिए ये हिमाचल के जितने भी फार्मर्स हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो उनके फूड प्रोडक्ट हैं उनको यहाँ पे चेक करवा सकते हैं कि वो ठीक हैं या नहीं है, इसलिए पूरे हिमाचल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और अभी जो हमारी Union Ministry of Food Processing है उनके द्वारा 1.62 करोड़ की ग्रांट दे दी गई है और इसका जो टोटल आउटले है वो है 2.85 crore rupees. Where is Army Heritage Museum situated in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में आर्मी हेरिटेज म्यूजियम कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर है? ये है शिमला में स्थित। Where is Rivoli Theatre situated which will be demolished soon? Rivoli Theatre कहाँ स्थित है जिसे जल्द ही ध्वस्त कर दिया जाएगा? कहाँ पर है? ये है शिमला में। देखिए ध्वस्त क्यों किया जाएगा? क्योंकि इसकी जो साइड वॉल्स हैं उनमें दरार आ चुकी हैं और मूवी देखने के लिए, अंदर जाने के लिए इसे जो है अब ख़राब घोषित कर दिया गया है, इसीलिए अब इसे ध्वस्त कर दिया जाएगा। तो याद रखिएगा जो रिवोली थिएटर है वो कहाँ पर है? ये शिमला में है। What is the name of the brand launched by the Union Ministry of Housing and Urban Affairs for marketing of the urban self-help group products? शहरी स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों के विपणन के लिए केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए ब्रांड का नाम क्या है? देखिए एक ब्रांड शुरू किया गया है जो हमारा अर्बन अफेयर मिनिस्ट्री है उनके द्वारा जितने भी हमारे अर्बन एरिया के सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं उनके जो प्रोडक्ट हैं उन्हें इस ब्रांड से बेचा जाएगा ऑनलाइन, यानी कि फ्लिपकार्ट और अमेजोन पर। तो इस ब्रांड का नाम क्या है और पूरे भारत में इसे शुरू किया गया है? इसका नाम है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है सोन चिराया। सोन चिराया इसका नाम रखा गया है। देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है, एक तो इसका नाम इंपॉर्टेंट है सोन चिराया, दूसरा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि सोलन में इसकी जो एग्जीबिशन लगाई गई थी।
और फ्लिपकार्ट और अमेजॉन इन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर जितने भी प्रोडक्ट हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप के अर्बन प्रोडक्ट्स को बेचा जाएगा। Total two eighty two sixty eight product की एग्जीबिशन लगाई गई थी, इन्हें लॉन्च किया गया सोन चिरैया ब्रांड के नाम से। Next is recently which office has been fully converted into an e office. हाल ही में किस कार्यालय को पूरी तरह से ई ऑफिस में बदल दिया गया है? तो कौन सा ऑफिस है ये हिमाचल प्रदेश का? ये है गवर्नर सेक्रेटरीट। तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं जो, उनका जो सेक्रेटरीट है उसे ई ऑफिस बना दिया गया है। और जो हमारे हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, उनकी गाइडलाइन थी कि इसे ई ऑफिस बनाया जाए ताकि जो कार्य हैं उनमें ट्रांसपेरेंसी आए और कार्यों में स्पीड आए, ताकि कार्य जल्दी से जल्दी हो सके। इसके अलावा जो ये ई ऑफिस है इसे डेवलप किया गया है एन आई सी दिल्ली द्वारा और इसे इम्प्लीमेंट किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी द्वारा। बात करें हिमाचल प्रदेश के गवर्नर की, वो हैं राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, ट्वेंटी फर्स्ट गवर्नर हैं। इसके अलावा अगर हम एडिशनल चार्ज वाले गवर्नरों को भी ऐड करें तो ये थर्टीएथ गवर्नर हैं। देखिए एडिशनल चार्ज वाले गवर्नर कौन होते हैं? जब भी किसी भी स्टेट में गवर्नर नहीं होते हैं तो जो वहाँ के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं उन्हें एडिशनल चार्ज दिया जाता है। तो उस हिसाब से थर्टीएथ गवर्नर हैं ये। लेकिन अगर गवर्नर्स की लिस्ट देखी जाए जो रेगुलर हैं तो ट्वेंटी फर्स्ट गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। तेरह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को ये गवर्नर बने थे हिमाचल प्रदेश के, गोवा के पणजी के ये रहने वाले हैं। इसके अलावा जो इनके सेक्रेटरी हैं वो हैं Priyatu Mandal. On the occasion of police commemoration day on twenty first October, which geet has been released by Himachal Pradesh governor for HP police? 21 October को पुलिस स्मृति दिवस के अवसर पर हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल द्वारा हिमाचल प्रदेश पुलिस के लिए कौन सा गीत जारी किया गया है? तो कौन सा गीत है ये? इसका नाम है पुलिस गौरव गीत। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। देखिए 21 अक्टूबर को पुलिस कमेमोरेशन डे यानी कि पुलिस स्मृति दिवस पूरे भारत में मनाया जाता है। हिमाचल प्रदेश में भी मनाया गया, इसके लिए एक समारोह भी आयोजन किया गया। वहाँ पर पुलिस गौरव गीत ये लॉन्च किया गया है हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर द्वारा। According to the survey conducted by the health department, which district had the least amount of iodine in the samples of salt? स्वास्थ्य विभाग द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार किस जिले में नमक के नमूनों में आयोडीन की मात्रा न्यूनतम थी? किसमें थी? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बिलासपुर। देखिए 21 अक्टूबर को वर्ल्ड आयोडीन डेफिशिएंसी डे मनाया गया। इसमें लोगों को अवेयर भी किया गया कि आयोडीन क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे सॉल्ट में और किस तरह से रोग हो सकते हैं आयोडीन की कमी से। और जो हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट है उनके द्वारा एक सर्वे कंडक्ट किया गया था, उसका डाटा भी रिलीज़ किया गया। तो हिमाचल प्रदेश की 12 में से 10 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसी हैं जिनमें जो सॉल्ट है उसमें आयोडीन की मात्रा 90% से अधिक है। और जो दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनमें 90% से कम है, एक है बिलासपुर और एक है किन्नौर। बिलासपुर में जो सॉल्ट में आयोडीन की मात्रा है वो सैंपल्स में पाएगी 45.8% और किन्नौर में सॉल्ट में आयोडीन की मात्रा पाएगी 84.7%, जो कि काफ़ी कम थी और डिस्ट्रिक्ट्स के कंपैरिजन में। बात करें आयोडीन की कमी से होने वाले रोगों की, तो आपने देखी होगी नेशनल पर पहले भी ऐड आती थी घेंघा रोग की। जिस तरह से हमारे गले में इस तरह से रोग बनता है, घेंघा रोग, फुलावट सी आ जाती है। इसके अलावा fatigue, constipation, rough skin, obesity, इस तरह के रोग भी हो जाते हैं।
How many private universities in Himachal Pradesh will start PhD for army personnel? Himachal Pradesh में कितने निजी विश्वविद्यालय सेना के जवानों के लिए पीएचडी शुरू करेंगे? तो कितने करेंगे? तो पांच निजी विश्वविद्यालय यानी कि पांच प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं हिमाचल प्रदेश में जो कि पीएचडी शुरू करेंगे आर्मी पर्सनल के लिए। इसके अलावा इस पीएचडी कोर्स में कुछ और कोर्सेज भी प्रोवाइड किए जाएंगे, जैसे कि सिक्स मंथ की internship, centre of excellence establish किए जाएंगे, एडवेंचर एक्टिविटीज़ शुरू की जाएंगी हिली रीजन के लिए और इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन कोलैबोरेशन भी की जाएंगी। जितने भी हिमाचल प्रदेश में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, प्राइवेट स्कूल हैं, उन सभी की रेगुलेशन का कार्य देखा जाता है Himachal Pradesh private educational institutional regulatory commission द्वारा, जिसके चेयरमैन है मेजर जनरल अतुल कौशिक। इनका नाम याद रखिएगा। With the assistance of which bank Atal Adarsh residential schools be built in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में किस बैंक की सहायता से अटल आदर्श आवासीय विद्यालय बनाए जाएंगे? तो ये बनाए जाएंगे एशियन डेवलपमेंट बैंक की सहायता से, यानी कि एशियन विकास बैंक की सहायता से। याद रखिएगा जो हमारे हिमाचल प्रदेश में अटल आदर्श आवासीय विद्यालय बनाए जाएंगे एशियन डेवलपमेंट बैंक की सहायता से बनाए जाएंगे। बात करें एशियन डेवलपमेंट बैंक की, हेडक्वार्टर है फिलीपाइंस के मनीला के मंडालुयोंग में। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसकी स्थापना की गई थी। इसके प्रेसिडेंट हैं मसासुगु असाकावा और टोटल अड़सठ मेंबर्स हैं इस बैंक के। Which state has won the three day nineteenth national korfball tournament? किस राज्य ने तीन दिवसीय उन्नीसवां राष्ट्रीय कोर्फबॉल टूर्नामेंट जीता है? अच्छा, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? इसका आयोजन हिमाचल प्रदेश में ही किया गया था। और किसने जीता इसे? इसे जीता भी हिमाचल प्रदेश ने ही। तो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू के ढालपुर मैदान में उन्नीसवां राष्ट्रीय कोर्फबॉल टूर्नामेंट आयोजन किया गया था और इसमें हिमाचल प्रदेश ने इसे जीता है। फाइनल में हिमाचल प्रदेश ने हरियाणा को हराया है। हिमाचल प्रदेश ने तेरह बारह से हरियाणा को हराया और दूसरी बार हिमाचल प्रदेश ने इस कप को जीता है। पिछली बार जब इसका अठारहवां संस्करण हुआ था हिमाचल प्रदेश के ऊना में वर्ष दो हज़ार उन्नीस में, तो उस समय भी हिमाचल प्रदेश ने हरियाणा को ही हराया था। इसके अलावा बात करें कोर्फबॉल की, देखिए कन्फ्यूजन मत रखिएगा, जैसा बास्केटबॉल गेम है उसी तरह दिखता ये गेम है। इसमें बिल्कुल सेंटर में इस तरह से नेट रिंग लगाई जाती है और एक टीम में आठ प्लेयर्स होते हैं, चार मेल चार फीमेल। याद रखिएगा चार मेल चार फीमेल प्लेयर्स होते हैं, टोटल आठ प्लेयर्स होते हैं एक टीम में और इस तरह से यहाँ पर गोल करना होता है। Who has been awarded the Young Scientist Award 2021 for inventing a new drug for malaria by Indian National Science Academy? भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी द्वारा मलेरिया के लिए एक नई दवा की खोज के लिए युवा वैज्ञानिक पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से किसे सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? इनका नाम है मनमोहन शर्मा। ये हैं डॉक्टर मनमोहन शर्मा और ये हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले के भोरंज उपमंडल के डोह गांव के रहने वाले हैं और इन्हें यंग साइंटिस्ट दो हज़ार इक्कीस के पुरस्कार से नवाजा गया। क्यों नवाजा गया? क्योंकि इन्होंने मलेरिया के लिए नई दवाई ईजाद की है और इन्हें ये अवार्ड जो है भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी द्वारा दिया जाएगा।
Against which team did Renuka Thakur debut for India in the women's T twenty cricket match? Renuka Thakur ने किस टीम के खिलाफ महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में भारत के लिए डेब्यू किया, यानी कि पदार्पण किया? तो किस टीम के खिलाफ खेली अपना पहला मैच? ये खेली ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। याद रखिएगा रेणुका ठाकुर हिमाचल प्रदेश से हैं, इसलिए क्वेश्चन एडअप किया गया है ये। तो इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी में डेब्यू किया। आप देख सकते हैं इमेज में ये है रेणुका ठाकुर, हिमाचल प्रदेश के शिमला के रोहडू की रहने वाली हैं और ये फास्ट बॉलर हैं। काफ़ी अच्छा इन्होंने प्रदर्शन किया पहले मैच में। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच में इन्होंने अपना डेब्यू किया। Which monuments of the Archaeological Survey of India in Himachal Pradesh were lit up with tricolour to mark 1 billion vaccine doses in India? Himachal Pradesh में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के किन स्मारकों को भारत में वैक्सीन की एक अरब खुराक को चिन्हित करने के लिए तिरंगे से रोशन किया गया? तो कौन कौन से हैं ये? देखिए हिमाचल प्रदेश में काफ़ी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के मॉन्यूमेंट्स हैं, तो उनमें से दो ऐसे हैं जिन्हें लाइट अप किया गया। तो कौन है वो? एक है कांगड़ा फोर्ट, दूसरा है नूरपुर फोर्ट। इनको लाइट अप किया गया ताकि जो हमारे पूरे भारत ने एक बिलियन वैक्सीन डोजेज का जो लक्ष्य है उसे क्रॉस कर लिया है, इसीलिए इसे सेलिब्रेट करने के लिए इन्हें लाइट अप किया गया। आप देख सकते हैं इमेज में इस तरह से तिरंगे वाले लाइट में लाइट अप किया गया। पूरे भारत के लगभग सौ मॉन्यूमेंट्स को सिलेक्ट किया गया था, जिसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के मॉन्यूमेंट्स भी थे और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के भी मॉन्यूमेंट थे। याद रखिएगा पूरे भारत के सौ मॉन्यूमेंट्स को सिलेक्ट किया गया था, उन सभी को लाइट अप किया गया और इसमें हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा फोर्ट और नूरपुर फोर्ट, इन दोनों को ही लाइट अप किया गया था। देखिए लाइट अप क्यों किया गया, तो जो भी हमारे कोविड वॉरियर्स हैं, वैक्सीनेटर्स हैं, sanitation staff, paramedical auxiliary worker, police personnel और जिन सभी लोगों ने इसमें कार्य किया है, जिन सभी की लोगों की हेल्प से वन बिलियन वैक्सीन डोजेज का जो मार्क है वो क्रॉस हो चुका है, उन सभी लोगों के प्रति ग्रेटिट्यूड शो करने के लिए लाइट अप किया गया। इसके अलावा जो वन बिलियन वैक्सीन डोजेज का ये जो मार्क है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट और फास्टेस्ट वैक्सीन ड्राइव है जो कि अभी भारत में ही हुआ है। इसके अलावा बात करें कि हिमाचल प्रदेश में कितने ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं जो कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंतर्गत आते हैं। टोटल कितने हैं याद रखिएगा, टोटल हैं ये फोर्टी। एक एक करके हम डिस्कस करेंगे क्योंकि एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन इनसे देखने को मिलते हैं। देखिए चंबा डिस्ट्रिक्ट में टोटल है थर्टीन। इसमें है गणेश टेम्पल, लक्ष्मी यानी कि Lakshana Devi temple, Mani Mahesh temple, Narsingh temple, Brijeshwari temple जो कि बर्दियात में है, कन्फ्यूजन मत रखिएगा कांगड़ा वाले से, Bansi Gopal temple, Chamunda Devi temple, Harirai temple, Lakshmi Narayan group of temple, rock sculpture depicting Sita Rama Hanuman, Shri Shri Sita Ram temple और चंपावती टेम्पल और श्री शक्ति देवी टेम्पल। टोटल थर्टीन जो है वो चंबा में है। देखिए इन सभी को याद रखिएगा और ये भी याद रखिएगा कि कहाँ कहाँ पर है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
दो जो हैं वो हमीरपुर में हैं। कौन कौन से हैं? कटोच पैलेस और नर्मदेश्वर टेम्पल। ग्यारह कांगड़ा में है, Ashapuri temple, Baijnath temple, Siddhnath temple, Buddhist stupa known as Bhim का टीला, रियूंड फोर्ट यानी कि कांगड़ा फोर्ट, रॉक इंस्क्रिप्शन जिसे जो कि क्या है कहाँ पर है, कन्यारा में है, कोटला का रियूंड फोर्ट, रॉक कट टेम्पल जो कि मसरूर में है, नूरपुर का रियूंड फोर्ट और पथियार की रॉक इंस्क्रिप्शन, लॉर्ड एलिंगन की टॉम जो कि अपर धर्मशाला में है। तो कांगड़ा में टोटल इलेवन है। इसके अलावा पांच जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है, जिसमें कि बशेश विशेश्वर महादेव का टेम्पल जो है कुल्लू के बजौरा में, गौरी शंकर टेम्पल जो कि दसाल में है, मिनिएचर स्टोन शिवा टेम्पल जगतसुख में, हिडिम्बा देवी टेम्पल मनाली में, गौरी शंकर टेम्पल नगर में, लाहौल स्पीति में तीन हैं, बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री ताबो में, फू गोम्पा ताबो में, मुरकला देवी टेम्पल उदयपुर में। इसके अलावा मंडी में है चार, बरसेला मॉन्यूमेंट्स, पंचवक्त्रा टेम्पल मंडी में, त्रिलोकीनाथ टेम्पल मंडी में और अर्धनारीश्वर टेम्पल मंडी में। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में एक है शिवा टेम्पल जो कि है मानगढ़ में, और शिमला में एक ही है जो कि है वायसरी गढ़ जिसे कि राष्ट्रपति भवन कहते हैं। टोटल फोर्टी है ये, फोर्टी की लिस्ट आप याद रखिएगा। पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करा दूंगा जो कि आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, तो वहाँ से आप इन सभी को लर्न कर लीजिएगा। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि शिवा टेम्पल कहाँ स्थित है, तो इसमें आप ऐसा तो बोलेंगे नहीं कि हमारे घर के साथ भी शिवा टेम्पल है, तो उसके बारे में नहीं पूछा जा रहा है। ये पूछा जा रहा है जो कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के मॉन्यूमेंट्स हैं उनके बारे में। तो याद रखिएगा, जैसे शिवा टेम्पल जो मानगढ़ का है वो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में है, इस तरह से याद रखिएगा। और ये जो हमने डिस्कस किए फोर्टी के फोर्टी, ये सभी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंतर्गत आते हैं। इन सभी की प्रोटेक्शन का कार्य सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया करता है। जब भी रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है, जैसे कि कोविड के टाइम में रिस्ट्रिक्शन लगाई थी कि जितने भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के मॉन्यूमेंट्स हैं, टेम्पल्स हैं, उनमें नहीं जा सकते, तो इन सभी फोर्टी के फोर्टी मॉन्यूमेंट्स में लगाई गई थी। अब बात करते हैं हिमाचल सरकार द्वारा जो प्रोटेक्ट किए जाते हैं। तो जो हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा जो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स रखे गए हैं टोटल पाँच हैं, जिनमें कि चामुंडा टेम्पल जो कि चंबा में है, इसे कांगड़ा वाले टेम्पल से कंफ्यूज मत कीजिएगा। दूसरा है दूछा मोचा टेम्पल जो कि कुल्लू में है, मृकुला जैन टेम्पल लाहौल स्पीति का, गौरीशंकर टेम्पल मंडी का, सूर्यनारायण टेम्पल शिमला का। ये पांच मॉन्यूमेंट्स हैं हिमाचल प्रदेश के जिन्हें कि जिन्हें कि हिमाचल प्रदेश सरकार प्रोटेक्ट करती है। इन सभी को याद कर लीजिएगा कर लीजिएगा। पीडीएफ दी जाएगी टेलीग्राम में, वहाँ से आप इन सभी को लर्न कर लीजिएगा। ये थी हमारी डिस्कशन, और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए himachal success book और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.